Navaniit Creations प्रस्तुत अंकों की दुनिया, इस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ है Navaniit Creations के डॉक्टर Navaniit Mandhaani सर। नमस्कार सर।
नमस्कार।
श्रोताओं, jyotish में जो चौदह विद्याएं है उनमें से numerology और graphology के अनुसार डॉक्टर मानधनी जी ने अब तक तीस हजार से ज़्यादा लोगों को गाइड किया है, सिर्फ india में नहीं बल्कि अब्रॉड में भी। और 2023 में इन्होंने जो 11 मेजर प्रेडिक्शंस की थी वो भी 100% सही साबित हो चुकी है। आज उन्हीं से इसी के बारे में बात करेंगे। सर, ज़ोडिएक साइन जो होती है वो मंथ के हिसाब से काम करती है, तो क्या हम हर महीने के हिसाब से इंसान के बारे में बात कर सकते हैं?
जी ज़रूर। जनरली Western में ऐसे होता है कि वो लोग आ, सबसे ज़्यादा jyotish को सन साइन के हिसाब से मानते हैं, that is zodiac sign.
ji जी।
तो हम क्या करेंगे आज कि इंडियन jyotish, अंकशास्त्र और ज़ोडिएक साइन, इनका मिक्स करके उस पर्सनालिटी का मंथ वाइज थ्रेड बताने वाले हैं सारी चीज़ें।
हम्म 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 ओके हम्म जी बिल्कुल। ओके, तो आज हम जनवरी के बारे में शुरुआत करेंगे कि जो लोग जनवरी में जन्मे हैं उनके हिसाब से अंकशास्त्र कैसे काम करता है।
सबसे पहले जनवरी का नंबर एक है और वो कैप्रिकॉन भी आती है ज़ोडिएक साइन।
हम्म
सो Capricorn के जो स्वामी है वो शनि है।
ओके। अच्छा।
सो एक और आठ नंबर का मिक्स करके वो पर्सनालिटी बनती है।
अच्छा।
अब अगर मैं उनके पर्सनालिटी के बारे में बताऊं तो ये लोग काफ़ी शकी होते हैं।
हम्म हम्म
इनका जो डिसीजन होता है वो एंड रिजल्ट सोच के फिर लेते हैं डिसीजन, और हमेशा सेफ प्लेयर बोलते तो सारी संभावनाएं चेक करके आंसर लेने वाले।
ओ ओके। <laughs> ओके।
और इनका एटीट्यूड काफ़ी एम्बिशियस होता है, हमेशा कभी गिव अप करना इनका ये नहीं।
हम्म हम्म
और मुंहफट बहुत होने के कारण शनि और सूर्य दोनों एक साथ रहने के कारण इनके मित्र बहुत कम होते हैं, क्योंकि लोगों को तारीफ़ करने वाले लोग चाहिए और ये मुंह पे बातें करते हैं, that is like सच बोलते हैं, और इसके कारण लोग जो है इनको मिसअंडरस्टूड भी करते हैं।
हम्म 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 अच्छा। ओ, मतलब सच बोलते हैं। जी। ओके।
मेनली ऐसे होता है कि आ, इनको लोगों को ये सहन नहीं कर सकते, अगर इनके हिसाब से अगर लोग नहीं हैं तो इनको वो सहन नहीं होते।
हाँ हाँ।
तो ऐसा एटीट्यूड जनरली जो लोग जनवरी में पैदा होते हैं उनका होता है।
जी जी जी। ओके, ये जो अभी आपने सारे कैरेक्टरिस्टिक्स बताए हैं उसके साथ साथ उनको किन बीमारियों से बचना चाहिए इसके बारे में भी आज बताइए।
जनरली ऐसे होता है कि हम बीमारियां हर नंबर शरीर के एक अवयव पे कनेक्ट होता है, तो उस हिसाब से इनको संधिवात, फिर पित्त की शिकायत, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर वगैरह इनको होते हैं।
ओके। हम्म जी बिल्कुल। अ, इनके आइडियल लाइफ पार्टनर कैसे होने चाहिए?
लाइफ पार्टनर हो या बिजनेस पार्टनर हो या अच्छे फ्रेंड जिनके साथ इनकी जमती है, वो लोग होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
कोई भी व्यक्ति जो इनके खुद के राशि में जन्मा है, यानी जिनका जन्म 21 दिसंबर से 20 जनवरी के बीच में हुआ है, देन 21 अप्रैल से लेके 20 मई तक हुआ है, देन 21 अगस्त से लेके 20 सितंबर तक हुआ है।
ओके। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और अगर ये मंथ में मैच नहीं होता है तो कोई भी व्यक्ति जिसका डेट ऑफ बर्थ 8, 17 या 26 है, ये उनके अच्छे पार्टनर्स बन सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, क्योंकि अभी आपने बोला था कि इनके फ्रेंड्स बहुत कम रहते हैं, तो लाइफ पार्टनर के टाइम चूज़ करते समय ये ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी होगा इनके लिए।
ज़रूर ज़रूर।
जी, अ, जैसे अभी आपने कहा कि लाइफ पार्टनर चुनते समय उन्होंने क्या डिसाइड करना है या फिर किसके ऊपर ध्यान देना है। इस माह में जो लोग पैदा होते हैं उनके लाइफ पार्टनर मतलब अगर, अ, हस्बैंड हो तो वो कैसे होते हैं?
एक्चुअल में ये हमारे इस वीडियो का एकमेव पर्पस यही है, क्योंकि दिन ब दिन रिश्तों में जो दूरियां आ रही है, अगर आपको पता हो कि आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ इस पर्टिकुलर मंथ की है और आपको उससे डील कैसे करना है, तो डेफिनेटली इसका फ़ायदा होगा।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मूलांक भाग्यांक तो काम करते ही है, पर मंथ भी बहुत काम करता है।
जी।
तो जैसे अगर कोई जनवरी में पैदा हुआ हुआ पति है तो उसका ऐसा रहेगा कि उसको हमेशा लगता है कि मेरे पार्टनर ने मुझे रेस्पेक्ट देना चाहिए।
ओके। हम्म, हम्म। ओह, ओके।
दूसरी चीज़ है कि उनको क्या कि लोगों के लिए काम करना बहुत अच्छा लगता है। अब इनकी पत्नी है तो उसको बीच में ना करे कि तुम क्या घर पे तरफ ध्यान नहीं दे रहे हो, लोगों के लिए ही काम कर रहे हो, लाइक that.
<laughs> ओके।
और उनको उनके परिवार की एकता बहुत अच्छी लगती है, उनको लगता है कि परिवार का हर सदस्य साथ में रहे।
हम्म, हम्म, हम्म।
साथ ही साथ के कि, वो लोग ऐसा सोचते हैं कि वो फैमिली को टाइम नहीं देते, but they generally have complete focus on the family.
hmm, hmm. Okay.
और इनको ऐसे लगता है कि सबसे ज़्यादा इनके पत्नी ने इनका सुनना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
तो ये होता है पति के बारे में, पति बोलो, बॉयफ्रेंड बोलो, होने वाला पति जो भी है।
<laughs> जी। जी।
अब अगर यही हम पत्नी की बात करें कि अगर ये रोल में जनवरी में पैदा हुई पत्नी है तो वो बहुत इंटेलिजेंट रहेगी, एम्बिशियस रहेगी और प्रोएक्टिव, हर चीज़ में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेगी।
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। ओके।
और उसका सबसे आपको कभी देखना कि आप जिनके इनके घर पे अगर जाते हो तो ये आतिथ्य बहुत अच्छा करते हैं।
हम्म, हम्म।
बोलते तो इनको ऐसे लगता है कि हमारे घर पे मेहमान आए, हम उनका ज़्यादा से ज़्यादा सेवा करें, ऐसे होता है।
जी। हम्म, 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 हम्म।
और उनको ऐसे लगता है कि उन्होंने जो कुछ अच्छा किया है, उनके पति, उनके सास ससुर उसको रिकग्नाइज़ करें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये इनका लाइक जनरली इनको काफ़ी बढ़िया लगता है, ऐसा है।
ओह! जी, बिल्कुल। मतलब, अ, शादी जब हम शादी के बारे में सोचते हैं तो ये चीज़ें भी ध्यान में रखना बहुत ही ज़रूरी है। उसके साथ ही जब हम नंबर के बारे में बात करते हैं तो, अ, उनका लकी रंग कौन सा होता है, उनका लकी डे कौन सा होता है और उनके लिए कौन सा रत्न लकी होता है, ये भी बता दीजिए।
देखिए, मैं हमेशा ऐसे बोलता हूँ कि ये जितने भी jyotish के शास्त्र हैं, आपको कोई एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं करनी।
हम्म, हम्म।
यानी जैसा आदमी कपड़े पहनता है तो पहनो, पर लकी कलर के पहनोगे तो वाइब्रेशन अच्छे आएंगे।
हम्म। यस।
अगर आप कुछ काम करना चाह रहे हो, हर दिन काम करना है, पर इस दिन शुरुआत करोगे तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा।
हम्म। हाँ।
तो इस हिसाब से इनके लिए लकी डे होता है बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार।
ओह, ओके।
और इनके लिए लकी कलर होते हैं ग्रे, जामुनी कलर और कोई भी ब्लैकिश, लाइट ब्लैक का, अ, शेड इनको लकी होता है।
हम्म। अच्छा।
अगर रत्न की बात करूँ तो जनरली कुंडली भी देखना चाहिए, पर ओवरऑल इनके लिए मोती काफ़ी अच्छा होता है, तो ये उनको शांत रखेगा।
हम्म। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
हम ये सब चीज़ें जो बता रहे हैं वो मंथ के हिसाब से, बी एन डी एन भी देखना होता है, नाम भी, पर ये जनरली सबको एक्सेप्टेबल है, जो हमने रिसर्च किया है उस बेस पे हम लोग बातें करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। जी बिल्कुल। इसी तरह हम आगे के महीनों के बारे में भी बातें करेंगे, लेकिन आज का टाइम यहीं पे ख़त्म होता है, तो आज यहीं पे हम आपकी रज़ा लेते हैं। फिर मिलेंगे Navaniit Creations प्रस्तुत अंकों की दुनिया इस प्रोग्राम में डॉक्टर Navaniit Mandhaani जी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।